बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड टीचर, डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ाहिद जावेद आपके साथ मैथमेटिक्स सेवन के unit number eight algebraic equations and inequalities और लेसन नंबर सिक्स आज हम स्टडी करने जा रहे हैं। Today's SLO is exercise 8.3. Lesson plan is attached. Teacher and students can take help from here. Today's concept is exercise 8.3. तो यहाँ पे हमारे पास है exercise 8.3, find the solution sets of by using the method of equating the coefficients. यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन के जितने भी पार्ट्स हैं इन सब में हमने इक्वेशंस के वेरिएबल्स जो हैं उनके कोफिशिएंट्स को इक्वेट करके तो सॉल्व करना है। तो किस तरीके से इक्वेट कर सकते हैं? वेरी सिंपल कि जैसे मेरे पास क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन है इसमें two x minus three y is equal to thirteen and three x plus two y is equal to zero. तो हमने कैसे देखना है कि हमारे वेरिएबल्स के कोफिशिएंट्स क्या हैं। पहली क्वेश्चन में x का वेरिएबल, वेरिएबल x का कोफिशिएंट टू एंड y का थ्री, दूसरी में x three and y two है। तो हमें किसी तरीके से इन वेरिएबल्स को इक्वेट करना है, बैलेंस करना है। तो अगर मैं देखता हूँ फर्स्ट इक्वेशन के को मैं थ्री से मल्टीप्लाई करा दूँ और सेकंड को टू से, यूँ भी आप कर सकते हैं कि फर्स्ट इक्वेशन के फर्स्ट वेरिएबल का कोफिशिएंट को इक्वेशन नंबर सेकंड के साथ और सेकंड इक्वेशन के फर्स्ट वेरिएबल के कोफिशिएंट को फर्स्ट के साथ, मतलब टू मल्टीप्लाई इक्वेशन आपकी वन हो जाए एंड थ्री मल्टीप्लाई इक्वेशन आपकी टू हो जाए। Three multiply equation number one and two multiply equation number two. तो देखते हैं, अब पहली इक्वेशन को जब मैं थ्री से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स माइनस थ्री थ्री ज़ा nine y is equal to, ये था थर्टीन तो thirty nine, three three thirteen three ज़ा थर्टी नाइन। अब सेकंड इक्वेशन को मैं टू से मल्टीप्लाई कराने जा रहा हूँ तो वो बन जाएगा six x plus four y is equal to zero, because वो ज़ीरो के इक्वल है, ज़ीरो से कोई भी नंबर मल्टीप्लाई होगा तो वो ज़ीरो ही बन जाएगा। अब मैं देख रहा हूँ कि मेरे पास जो फर्स्ट इक्वेशन है उसका में x का वेरिएबल सिक्स और y जो है वो माइनस फोर और सेकंड इक्वेशन में x का वेरिएबल सिक्स और y का प्लस फोर है। तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को प्लस कर देता हूँ, एडिंग कर देता हूँ, तो x y के वैल्यूज़ यहाँ से कैंसिल हो सकती हैं। कैसे? माइनस फोर और प्लस फोर ऐड होने से कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे सिक्स एक्स और सिक्स एक्स प्लस हो के ट्वेल्व एक्स आ जाएगा और इज इक्वल टू आ जाएगा thirteen plus zero is the thirty nine, thirty nine plus zero is the thirty nine. So x is equal to thirty nine over twelve. जब x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी थर्टी नाइन ओवर ट्वेल्व, तो इस वैल्यू को आपके जो फर्स्ट इक्वेशन थी, पहली और दूसरी, उन दोनों में किसी भी जगह पे x की जगह पे पुट अप करेंगे और पुट करने के बाद आप इसको सोल्यूशन कर सकते हैं। जैसे कि सेकंड के अंदर मैं पुट करने की कोशिश करता हूँ तो three into thirty nine over twelve plus two y is equal to zero है, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये आपका इक्वालिटी के दूसरी तरफ चले जाएंगे यहाँ से, तो two y is equal to बन जाएगा minus thirty nine over four, और यहाँ से जो टू है उसके साथ बोथ साइड्स पे कर देते हैं डिवाइड, तो हमारे पास y की वैल्यू बन जाएगी thirty nine over eight minus का। तो इस तरीके से x की वैल्यू थर्टी नाइन ओवर ट्वेल्व और y की वैल्यू थर्टी नाइन ओवर आपके पास एट आ गई है। Similarly you can do the other questions. हमने पहले लेक्चर में भी ये सीखा था, अब दोबारा से यहाँ मैंने आपको बता दिया। और क्वेश्चन नंबर टू इसका वही क्वेश्चन है जो हमने पहले एक लेक्चर में सीखा था कि आपने का दूसरा एक मेथड होता है जो कि एलिमिनेशन या सब्सटीट्यूशन मेथड होता है, जहाँ से हम में हम हम एक दोनों इक्वेशंस में से एक इक्वेशन में की वैल्यू में वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड करते हैं और उसको सब्सटीट्यूट कर देते हैं सेकंड इक्वेशन के अंदर, तो फिर हम उसको सॉल्व करके इजीली आंसर्स निकाल सकते हैं या इनके सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट सिक्स है, इसमें x plus eight y is equal to forty six है, तो अगर मैं x is equal to forty six minus eight y कर लूँ, यहाँ से x की वैल्यू मेरे पास आ गई, इसको मैं सेकंड इक्वेशन के अंदर जाके पुट कर देता हूँ, तो थ्री इंटू एक्स की value forty six minus eight y plus y is equal to zero. तो ये देखें, अब मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। थ्री को फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कराना है और थ्री को एट से, फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना आएगा, सिक्स थ्री ज़ा एटीन एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा वन थर्टी एट, तो वन थर्टी एट आ गया, माइनस एट थ्री ज़ा twenty four y minus y is equal to zero. अब इसको सॉल्व अगर करेंगे तो ये मेरे पास आ जाएगा minus twenty five y is equal to, इसको मैं ऊपर लेके चला जा रहा हूँ, minus twenty five y is equal to बन जाएगा माइनस वन थर्टी एट और ट्वेंटी फाइव जाके हो जाएगा डिवाइड, तो minus one thirty eight divided by minus twenty five, minus cancel, y is equal to one thirty eight over फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव। और इस ट्वेंटी फाइव की वैल्यू यहाँ पे y की जगह पे इक्वेशन नंबर टू में ही जाके पुट कर दें तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी और आपको पुट करके उसको सॉल्व करना आता है। बहुत सिंपल से हैं क्वेश्चंस, एलिमिनेशन मेथड है और एक क्या है, कोफिशिएंट को इक्वेट करने का मेथड है। तो दोनों मेथड से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। Question number one by equating the coefficients and question number two by elimination और substitution the value of the variable. Okay, तो इस तरीके से हमारी एक्सरसाइज 8.3 इख्तिताम को पहुंची। हम जा रहे हैं रैप अप में, जहाँ पे है रिकग्निशन ऑफ एक्सरसाइज 8.3। क्लास वर्क में हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट फोर, नाइन एंड टेन है और क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट एट। एक्सरसाइज 8.3 क्लास में टीचर की हेल्प से इन चारों क्वेश्चंस को जल्दी से आप सॉल्व कर लें। और हम चलते हैं आगे अपने होमवर्क की तरफ, जहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू के part number five, six and seven है। एक्सरसाइज 8.3 है। घर में आप करेंगे, पेरेंट्स आपके प्रेजेंट होंगे, उनसे हेल्प ले लीजिएगा और अपने होमवर्क को अच्छे तरीके से सॉल्व कर लें ताकि आपकी ये एक्सरसाइज क्लियर हो जाए। तो इस तरीके से हमारी यह होमवर्क भी हो गया। हम चलते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ पे हमारे पास होते हैं lesson plans, extra activities and PowerPoint presentations. Teacher और स्टूडेंट्स इन सबसे हेल्प ले सकते हैं। तो इस तरह से हमारा आज का जो लेसन इख्तिताम को पहुंचा। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। Thank you very much.